देखो यार, मैं अपने बारे में ना आप लोग को एक बात बताना चाहता हूँ कि मुझे ना नामों से बहुत ज्यादा दिक्कत है। मतलब कि पहली बात मुझे नाम ठीक से प्रोनाउंस करने आता नहीं, दूसरी बात नाम याद रहते नहीं। आधे घंटे पहले किसी बंदे से मिला हूं और थोड़ी देर बाद आप उसका नाम मेरे से पूछोगे, तो इसलिए मैं इस पूरे वीडियो के अंदर jujutsu kaisen बोलूंगा और ऐसा उम्मीद करूंगा कि ये नाम सही है। और कंफ्यूजन सिर्फ शो के नाम को लेके ही नहीं है, इसके अंदर गोजो और जोगो, ये ऐसा कौन करता है? हीरो का नाम भी वही और <laughs> विलन का नाम भी वही। नामों के मामले में गजनी बोल सकते हो मुझे। और इस चीज के कारण jujutsu kaisen देखते वक्त जो कंफ्यूजन चल रही थी ना मेरे माइंड में, अगर कोई गोजो की बात कर, मैं ऐसा सच में पॉज लेके सोचता, ठीक है गोजो मतलब किसकी बात कर रहे हैं वो, वो वॉल्केनो वाले की या फिर वो कूल डूड की। और बात सिर्फ इतनी नहीं बल्कि curses, curse energy, curse technique, blah blah फलाना ढिमका। तो मेरे लिए jujutsu kaisen स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग था, लेकिन फिर भी उसके साथ साथ एक फेमिलियर वाली फीलिंग आ रही थी। क्यों? क्योंकि है ना इस शो के अंदर बहुत सारी सिमिलरिटीज हैं naruto से, लाइक रियली बहुत ज्यादा। वो भी है ना इस पॉइंट तक कि अगर किसी बंदे को jujutsu kaisen पसंद नहीं आया और उसने इसको naruto की कॉपी बोल दी तो मैं ऑफेंड नहीं होऊंगा, क्योंकि पहली बात मैं जल्दी ऑफेंड होता नहीं हूँ, और दूसरी बात की मैं इस पॉइंट से थोड़ा बहुत जरूर रिलेट कर सकता हूँ। जैसे कि है ना एग्जाम्पल के लिए jujutsu kaisen के मेन कैरेक्टर itadori को ले लो, naruto की कॉपी, नो पेरेंट्स। सीजन वन के आगे की स्टोरी तो मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे एक बात बोल देता हूँ कि itadori के जो पेरेंट्स है ना उनको लेकर कुछ तो सीक्रेट है जो हमको आगे जाके स्टोरी में जरूर पता चलेगा। मे बी वो लोग बहुत ज्यादा पावरफुल थे jujutsu वर्ल्ड के अंदर, उनके साथ कोई दुखद घटना हो गई और ये वाली स्टोरी तो हमने पहले कहीं देखी नहीं। लेकिन अर्ली एज में पेरेंट्स के जाने के बाद उस छोटे बच्चे का ध्यान किसने रखा? उसके ग्रैंडफादर ने, जो कि शो के स्टार्टिंग में ही मर जाता है। आपको लगा मैं itadori की बात कर रहा हूँ, नहीं भाई ये तो naruto की स्टोरी है। लेकिन itadori के पास एक बहुत ही कूल मास्टर है जिसको ऑलमोस्ट सब लोग जानते हैं, और वो मास्टर दिखता भी ककाशी जैसा है। itadori के साथ में उसकी जो टीम है उसमें एक मेल एक फीमेल, जिनकी सिमिलरिटीज और किसी से नहीं है। और फाइनली शो का जो मेन हीरो है उसके अंदर एक डीमन है, जिन्होंने मेरी डेमोन स्लेयर की वीडियो देखी उनके लिए सॉरी डीमन। अगर शायद आप लोगों ने ध्यान देना बंद कर दिया होगा तो अभी तक मैं jujutsu kaisen और naruto के बीच की सिमिलरिटीज बता रहा था सिर्फ एक कैरेक्टर को एज ए एग्जांपल पकड़ के, लेकिन उसी के साथ साथ कुछ डिफरेंसेस भी हैं, जैसे कि उस डीमन को अपने अंदर लेने का डिसीजन itadori ने खुद लिया था। और अभी जिस लाइन पे jujutsu kaisen की स्टोरी चल रही है ना, इसके एंड में जाके तो itadori को खुद को सैक्रिफाइस करना है। एक बार उसने sukuna के सारे फिंगर्स खा लिए, वो खुद को खत्म करेगा, साथ में sukuna को भी। gojo satoru दिखने में तो बहुत ज्यादा ककाशी जैसा, और मुझे पता है कि मैं पहला इंसान नहीं हूं जो ये चीज पॉइंट आउट कर रहा है, वो इसलिए क्योंकि gojo satoru एक्चुअल में ककाशी जैसा दिखता है, लेकिन उसको जो पावर लेवल दी गई ना वो उनके वर्ल्ड के हिसाब से तो डेफिनेटली ककाशी से ककाशी से ऊपर है। देखना वीडियो खत्म होते होते मैं ककाशी को <laughs> इंडियन चाचा बना दूंगा। और बात सिर्फ ये गुरु शिष्य नहीं बल्कि itadori टीम के जो बाकी मेंबर्स हैं जैसे कि मेगुमी, पूरा नाम नहीं बोलूंगा, उसके अंदर थोड़े बहुत रिफ्लेक्शंस हम लोगों को सासुके उचिहा के दिखते जरूर हैं, लेकिन एकदम बहुत ज्यादा नहीं। मेगुमी के पास कुछ हिडन पावर जरूर है जिसके कारण sukuna को उसके अंदर इंटरेस्ट आ गया। <coughs> ओरोचिमारू। तो दो भाई साहब का जो कैरेक्टर है ना वो थोड़ा डिफरेंट और मुझे पसंद आया। तो दो जोगो गोजो, भाई थोड़ा नाम में भी वेरिएशन लाओ। इसके बाद अब और क्या नाम देखने मिलेंगे, बोजो लोजो होजो गोजो, नहीं गोजो तो है पहले से। लेकिन मुझे आप लोग एक बात बताओ कि what kind of woman are your type. Waifu मत बोलना, मुंह तोड़ दूंगा। लेकिन यार सच बोलूं तो जेनिफर लॉरेंस किसको नहीं पसंद। एक है ना अच्छी बात इस शो के अंदर जरूर है कि कुगिसाकी नोबारा जो है ना वो साकुरा जितनी यूजलेस तो नहीं है कम से कम, और उसको ऐसी पावर जरूर दी गई जहां पे अपना मेन हीरो अगर अटक जाए ना तो फिर वो बनती है सोल्यूशन, सिर्फ हीलर नहीं। jujutsu kaisen सीजन वन के एंड में जब वो वाली फाइट है ना जहां पे दो दोनों मिलके itadori और कुगिसाकी के सामने लड़ रहे हैं, वो खून फेंकने वाले। लेकिन एक सीक्रेट की बात बताऊं, वो खून नहीं बिमल था, सीक्रेट कर्स टेक्निक। बिमल चबाओ और गाली दो, बहुत गंदी बददुआ लगेगी। और अब क्योंकि jujutsu kaisen एक शोनन anime है तो फिर ये एक सेट पैटर्न वाली स्टोरी जरूर फॉलो करता है, जिसके अंदर शो का मेन कैरेक्टर स्टार्टिंग में बहुत ज्यादा पावरफुल नहीं है, लेकिन फिर धीरे धीरे करके फ्रेंड्स और टीचर्स की मदद से न्यू पावर्स एक्वायर करता है ताकि जो स्ट्रॉन्ग विलन आए उसके सामने खुद टिका रह सके, और सही टाइम आने पे एकदम से सुपर पावर आ जाती है, खुद हरा भी देता है। लेकिन at the same time Jujutsu Kaisen बीच बीच में ट्रेडिशनल स्टोरी लाइन से थोड़े बहुत चेंजेस जरूर करता है। एग्जाम्पल के लिए जब सीरीज के स्टार्टिंग में sukuna और मेगुमी आमने सामने होते हैं और उस सिचुएशन को जज करने के बाद एकदम डेफिनेटली क्लियर होता है कि अगर किसी ने नहीं रोका तो sukuna मेगुमी को मार देगा, क्योंकि दोनों के बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस है पावर लेवल का। और उस टाइम पे मेरे माइंड में ऐसा थॉट था ना कि अब itadori के अंदर कुछ एक ऐसी पावर जागेगी क्योंकि शोनेन है, वो sukuna को सप्रेस करेगा और मेगुमी को बचाएगा, ट्रू हीरो। लेकिन नहीं, जो हुआ वो कंप्लीटली डिफरेंट था। इसके बाद jujutsu kaisen का जो सीजन वन है ना वो बहुत ज्यादा फनी है। This show is actually hilarious. काश ये चीज मैं डेमन स्लेयर के बारे में बोल सकता। सीरियसली मुझे इतना ज्यादा रिलीफ लगा ना जब इस शो के अंदर कोई भी कैरेक्टर 24/7 आर आर नहीं करता तो। और बहुत बार तो इस शो के अंदर की जो कॉमेडी है वो कैरेक्टर्स के बिहेवियर के कारण क्रिएट होती है। एग्जाम्पल के लिए itadori, कुगिसाकी और जो जोगो था या गोजो था उनका टीचर, बहुत बार जब ये तीनों स्क्रीन पे होते हैं और सामने <laughs> मेगुमी की ले रहे होते हैं मजा आ जाता है। वो भी क्यों? क्योंकि तीनों जो है वो मन के थोड़े बहुत चंचल हैं। लेकिन इसके अलावा एक और अच्छी चीज हम लोगों को jujutsu kaisen में देखने मिलती है कि जो बाकी के कैरेक्टर्स हैं वो बहुत ज्यादा लाइकेबल हैं। एग्जाम्पल के लिए sukuna, भाई साहब शो के अंदर मोस्ट प्रोबेबली सबसे बड़े विलन है, लेकिन फिर भी आप लोग मुझे बताओ कि वो पसंद है कि नहीं उसका कैरेक्टर, और उसको देखने में मजा आता है कि नहीं। इसके बाद जोगो सातोरू जो कि jujutsu kaisen वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा पावरफुल कर्स्ड यूजर है जो भी था वो, लेकिन उसी के साथ साथ वो इस सीरीज का सबसे बड़ा नमूना भी है। जितनी ज्यादा पावर्स दी गई है उसको उतने ही ज्यादा कीड़े। और भाई जब वो बोलता है ना कि I will kill you, वो सुनने के बाद एक अलग ही लेवल का डर लगता है और हंसी खुशी हंसी खुशी कोई भी राजी हो जाएगा उसके हाथों मरने के लिए। इस शो का जो एनिमेशन है ना वो काफी ज्यादा बढ़िया है। मतलब कि जो लास्ट anime की हमने बात की थी इस चैनल पे डीमन स्लेयर, उसके जितना फ्लैशी तो नहीं है, लेकिन जहां पे जरूरत होती है वहां पे ये अपना एनिमेशन शो ऑफ जरूर करता है। jujutsu kaisen के स्टार्टिंग वाले एपिसोड के एंड में जो सॉन्ग बजता है ना वो इतना ज्यादा पसंद आया मुझे कि ऑलमोस्ट हर एक एपिसोड के बाद मैं उसको रुक के सुनता था। मतलब कि लिटरली हर एक एपिसोड होने के बाद netflix मुझे पूछेगा भाई अगला एपिसोड लगा तो क्या तीन सेकंड में आ रहा है एपिसोड, मैं उसको बोलूंगा रुक मेरे को पूरा गाना सुनना है। और वो एपिसोड के एंड वाले गाने के लिए जिस टाइप का एनिमेशन उन्होंने चूज किया ना वो भी एकदम परफेक्टली सूट होता है उसको। तो देखो jujutsu kaisen सीजन वन को लेके मेरे फाइनल थॉट्स ऐसे है ना कि ये शो उसी सेम फॉर्मूले के ऊपर बना है जिसको हमने पहले बहुत बार देख लिया है, लेकिन ये शो थोड़े बहुत और जरूरी वेरिएशंस उसके अंदर करता है और उसके साथ में अगर आप मिला दो जिस टाइप के कैरेक्टर्स हमको इसके अंदर देखने मिलते हैं तो फाइनली आपके सामने बन के तैयार होगा एक ऐसा शो जिसको देख सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। सीरियसली यार इस सीरीज के अंदर है ना कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो हीरोज नहीं लगते, They feel like family और हम फैमिली के लिए कुछ भी करेगा। लेकिन क्या आप करेगा? एकदम नया ही नया चैनल चालू किया, इसको अपनी फैमिली की तरह मानो और इसको सब्सक्राइब करो। इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत उसी की है, सपोर्ट। थैंक यू, पहले से बोल देता हूं। इसके बाद आप लोगों के क्या थॉट्स है jujutsu kaisen सीजन वन को लेकर, वो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।